Hello guys, welcome to Poonam की रसोई। आपको ये पराठे दिख रहे होंगे, लेकिन मैं यकीन के साथ बोल रही हूँ, अगर आपने ये बनाया तो आप खाएँगे पराठे और फील करेंगे कचौरी। तो ये हम टू इन वन रेसिपी लेके आए हैं और इसको मैंने दो तरह से बनाया है, तो ये तो अभी नहीं पता चल पाएगा, जब आप मेरा वीडियो देखेंगे तभी पता चलेगा। तो आप एक बार ज़रूर बनाएँ। अगर आपने इस तरह के मटर के पराठे बना लिए तो आप भूल जाएँगे बाकी सब पराठे बनाना, क्योंकि हमेशा मटर की फीलिंग गीली हो जाती है और हमें दिक्कत आती है पराठे भरने में। उसके लिए भी बहुत आसान तरीका लेके आए हैं, तो ये फीलिंग भी गीली नहीं होगी और टू इन वन रेसिपी भी हम बना लेंगे। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें।
आज हम मटर के पराठे बनाएँगे। तो पराठे बनाने से पहले हमको आटा तैयार करके रखना है। आटा तैयार करने के लिए मैंने ले लिया है एक कप गेहूँ का आटा और इसी के साथ हमने ले लिया है एक कप मैदा। आप चाहें केवल गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन अगर हम इसमें मैदा डाल देते हैं तो पराठे में एक लचक आती है, पराठे का कलर बहुत अच्छा दिखता है और पराठा सॉफ्ट बनता है। तो इसलिए हमने इसमें मैदा ऐड किया है। अगर आपको मैदा नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे नमक चौथाई चम्मच। हमने एक कप नॉर्मल पानी ले लिया है तो आटे को हम गूंद लेते हैं। पूरा पानी एक साथ आप बिल्कुल ना डालें, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा। जैसे हम रोटी बनाते हैं उससे हल्का सा हमको आटा गीला लगाना है, नहीं तो फिर ये पराठे बिल्कुल नहीं आप बना पाएँगे। फीलिंग के साथ हमको बनाना है तो आटा हल्का सा सॉफ्ट ही चाहिए और आटे को आप अच्छे से मसल मसल के गूंथ लें। अभी हम आटे को रख देते हैं रेस्ट करने के लिए और इसके बाद हम एक बार फिर से अच्छे से मसल लेंगे। हमने दो कप आटा लगा के तैयार किया है और दो कप आटा लगाने में हमने एक कप पानी लिया था और इसमें दो टेबल स्पून पानी बच गया है और आटे को हमें कपड़े से ढक के रख देंगे। मटर को फिलिंग के लिए तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने मटर ले लिया है 300 ग्राम और इसको मैंने बॉईल कर लिया है। बॉईल मैंने इसको गर्म पानी में किया है, गर्म पानी रख दिया था। जब बॉईल आने लग गया पानी में तब मैंने इसको डाल दिया और जब सारे मटर ऊपर आ गए तो मैंने इसको निकाल दिया। इसको बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं बॉईल किया, दो से ढाई मिनट तक ही हमने बॉईल किए हैं और फिर इसको एक किचन टॉवेल में सुखा दी। आप चाहें तो इसमें कच्चे मटर भी यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हमने कुछ मसाले लिए हैं। ये दो इंच का अदरक का टुकड़ा था और इसको मैंने ग्रेट करके ले लिया, क्योंकि हम अगर ग्रेट करके डालते हैं तो जब हम पराठा बनाएँगे तो उसमें गांठें नहीं आएँगे और इजीली पराठा हमारा बन जाएगा। हमने दो पीस हरी मिर्ची काट के ले ली है, कुछ सूखे मसाले लिए हैं, दो चम्मच धनिया, धनिया थोड़ा सा इसमें ज्यादा ही जाता है, आधा चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्ची है एक चम्मच और तीखी वाली मिर्ची आधी चम्मच। आप चाहें तो कश्मीरी रेड चिली स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये डालने से बहुत ही अच्छा कलर आता है और देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं। हमने एक प्याज लिया है जिसको हमने चॉप कर लिया है, कुछ खड़े मसाले लिए हैं, एक चम्मच खड़ी धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ। हमने आधा चम्मच नमक लिया है, हमने आधा कप बेसन लिया है और ये सारी चीज़ें हम एक एक करके यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हमको मटर को हमको पीसना है तो हमने जार में डाल दिया ये खड़े मसाले, इसी के साथ हम मटर डाल देंगे। आप इसको पल्स मोड में ही चलाएँ, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा पिस जाएगी। हमने मटर को पल्स मोड में ही चलाते हुए पीस लिया है और आप देख सकते हैं कि ये सारे मटर एक जैसे बिल्कुल भी नहीं हैं। कुछ मटर खड़े हैं, कुछ पिस गए हैं। हमने बॉयल मटर लिए हैं तो इसमें मॉइस्चर नहीं दिख रहा है। अगर इसकी जगह हम कच्चे मटर लेंगे तो ये मटर हल्के से गीले होंगे। ये कढ़ाई रख दी और इसमें हम दो टेबल स्पून तेल डाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें घी भी डाल सकते हैं। तेल गरम हो गया, इसमें हम टू पिंच हींग डाल देंगे और इसी के साथ ये प्याज प्याज को हमको हल्का सा सोटे करना है। सारी प्याज अलग अलग हो जाए, बस इससे ज़्यादा हमको बिल्कुल भी नहीं सेकना है। सारी प्याज खुल गई है अलग अलग हो गई है। अब हमको डाल देना है मिर्ची और अदरक। अदरक और मिर्ची को भी दो मिनट तक सेक लिया और अब हम इसी में डाल देंगे मटर। और हम इसी में नमक डाल देते हैं और दो मिनट तक अच्छे से मटर को सेक लेते हैं। मटर को सेकते हुए दो मिनट हो गए हैं, हमने लिए थे सूखे मसाले तो अब हम ये मसाले भी ऐड कर देंगे और फिर से हम एक मिनट तक मटर को मसाले के साथ सेक लेंगे। इसमें आधा कप बेसन डाल देते हैं। बेसन डालने से जितना भी मॉइस्चर होगा वो सारा ऑब्जर्व कर लेगा बेसन। आप जब पराठे बनाएँगे तो पराठे बनाते टाइम आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आने वाली है। लेकिन जब हम बेसन डालते हैं तो हमको बहुत अच्छे से बेसन को भी सेकना है, बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में सेक लेते हैं। और अब हम इसमें डाल देते हैं ये आधा चम्मच अमचूर पाउडर, धनिया डाल देते हैं। और इसको हम एक दूसरी प्लेट में निकाल के रख देते आटे को हमने रेस्ट करने के लिए रख दिया था। एक बार वापस इसको अच्छे से फिर से मसल मसल के गूंथ लेंगे। तो उससे पहले मैं इसमें एक चम्मच घी डाल देती हूँ। हमको ज़्यादा घी बिल्कुल भी नहीं डालना है। हमने इसको केवल सॉफ्ट होने के लिए ही घी डाला है। जब हम सूखे आटे में घी डाल के आटा गूंथते हैं तो फिर पराठा बहुत ही क्रिस्पी होगा और अगर हम आटा गूंदने के बाद इसमें घी यूज़ करेंगे तो पराठा बहुत सॉफ्ट होगा। तो आप ध्यान रखिए, घी का भी बहुत अपना काम होता है। अगर आप पहले डालेंगे तो अलग तरह से आटा गूंद के तैयार होगा और अगर हम बाद में डालेंगे तो आटे का टेक्सचर ही चेंज हो जाएगा।
तो आप इस चीज़ का भी बहुत ध्यान रखें और आटा बहुत ही सॉफ्ट हो गया। आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही फ्लफी हो गया है। हमने इसको रेस्ट के लिए रख दिया था तो ये आटा एकदम से फूल गया है। हमको जिस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए थी उसी तरह की हो गई है। हमने फीलिंग को भी दूसरे बर्तन में निकाल के रख दिया है और ये भी ठंडी हो गई है। तो अब हम पराठे बनाना स्टार्ट करेंगे। पराठा बनाने के लिए मैं थोड़ा सा आटा लूँगी और इसको हम थोड़ा सा सूखे आटे में डिप करेंगे और एक कटोरी जैसा हम शेप दे देंगे, जिसके अंदर हम मटर की फीलिंग डालेंगे। मैं आपको दो तरह से पराठे भर के बताऊँगी। आपको जिस भी शेप के पराठे पसंद आए तो आप उस तरह के पराठे बना सकते हैं। इसमें दो चम्मच फीलिंग डाल देंगे, अच्छे से कर देंगे बंद। फिर से हम सूखे आटे में डिप करेंगे और डायरेक्ट बेलन से बिल्कुल भी नहीं बेलेंगे। हम थोड़ा सा इसको हाथ की हेल्प से ही दबाते हुए बड़ा कर लेंगे और फिर से आटे में डिप करके इसको हम बेल लेते हैं। वैसे तो पराठे बेलने आप सबको ही आते हैं, लेकिन फिर भी मैं एक बार दिखाती हूँ, हल्के हाथों से ही आप इसको बेलें। बहुत ज़्यादा आप प्रेशर लगा देंगे तो फीलिंग बाहर आ सकती है। वैसे तो फीलिंग हमने बहुत स्ट्रॉन्ग बनाई है, इसको आप बहुत ज़्यादा पतला बिल्कुल भी ना बनाएं। तो एक तो पराठा हमने ये बना के रेडी कर लिया और मैं अब दूसरी तरह भी आपको भर के बता देती हूँ। फिर से हम एक आटे की लोई लेंगे, रोटी जैसे हम बेलते हैं उसी तरह बेल लेना है। इसकी थिकनेस कुछ इतनी है। अब हम इसमें घी लगा देंगे ब्रश की हेल्प से, ज़्यादा नहीं लगाना है। और अब हम इसमें फीलिंग डाल देते हैं। थोड़ा सा फीलिंग को हम प्रेस कर देंगे, बीच से हम कट कर देंगे पराठे को। आप बिल्कुल टेंशन ना लें, फीलिंग को आप अच्छे से थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए। हमने पराठे में घी लगाया हुआ है तो फीलिंग बहुत ही अच्छे से उसमें चिपक जाएगी। और अब हमको ऐसे रोल करना है। आप इसको ध्यान से देख लें, हमने एक तरफ से कट किया है और रोल करते हुए हम दूसरी तरफ लेके आ जाएंगे। और ये पराठा हमने कर लिया बंद। और अब हम सीधा रखेंगे और पराठे को प्रेस कर देंगे। ये हमने पराठा प्रेस कर दिया। अब हम सूखे आटे में एक बार फिर से पराठे को डिप करते हैं। हाथ की हेल्प से ही थोड़ा सा आपको बड़ा करना है। फिर से सूखे आटे में आपको डिप करना है। हल्के हाथों से पराठा बना लेना है।
हमने ये वाला भी पराठा बना के रेडी कर लिया, लेकिन इसमें और उस पराठे में लेयर का अंतर होगा। आप जब खाएँगे तो ये पराठा बहुत ही टेस्टी लगने वाला है, क्योंकि इसमें लेयर निकल के आएगी। और ये दूसरा पराठा जो हमने बनाया है, ये एकदम से प्लेन पराठा है। तो हम ये दोनों पराठे अब सेक लेते हैं। जो हमने नॉर्मल पराठा बनाया था, उसको सेक लेंगे। फ्लेम को हम लो टू मीडियम के बीच में ही रखेंगे। पराठे के कोने सूखने लग गए हैं तो अब हम पराठे को पलट देंगे और इसमें मैं घी लगाऊँगी। आप घी, तेल, बटर अपनी चॉइस से कुछ भी लगा सकते हैं। दूसरी तरफ़ भी पलट देंगे, इसमें भी घी लगा देंगे। पराठे को हम उल्टाते पलटाते हुए अच्छे से सेक लेंगे। और घी और तेल भी अपनी चॉइस होती है, आप कितना खाते हैं उस हिसाब से आप लगाइए। या ये पराठा पक के रेडी हो गया है, मैं इसको निकाल लेती हूँ और उल्टाते पलटाते हुए इसी तरह हम ये पराठा भी सेक लेंगे। ये पराठा भी हमने सेक लिया और अगर आप मेरी माने तो आप इस तरह का पराठा ज़रूर बनाएँ। बहुत ही अच्छा बनता है और इसमें लेयर भी आती है खाने में और सॉफ्ट जितना बनता है ना मैं बता नहीं सकती। और ये तो मैं हमेशा इसी तरह से भर के पराठे बनाती हूँ। आप भी जब बनाएँगे तो आप भी इसी तरह बनाने लगेंगे। दोनों दोनों सेम ही टाइम लगता है, कोई एक्स्ट्रा टाइम किसी पराठे में भी नहीं लगता। बस वो देख
और इसको आप दही के साथ खा सकते हैं, इसको आप सॉस के साथ खा सकते हैं, हरी चटनी के साथ खा सकते हैं।
एक पराठा मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। तो हमने ये वाला पराठा बनाया था, ये वाला हमने दूसरी तरह से भर के बनाया था, तो आपको ऐसे लेना है। तो ये पराठा बहुत ही सॉफ्ट है और ये पराठा बहुत अच्छा बनता है। और मैं आपको दिखाऊँगी कि इसके अंदर कितने अच्छे से मसाला फिल हुआ है। तो आप उसकी भी बिल्कुल टेंशन ना लें, मसाला हमने बहुत ही अच्छे से डाल रखा है पराठे में।
आपने देखा ही कि ये कितने इजी है बनाना, तो आप दोनों तरह से पराठे बना सकते हैं। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं। मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा दें, जिससे मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। अब हम आपसे फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।